Hello all my lovely Vivekians, कैसे हैं आप सभी? आज फिर आपकी मनीषा मैम आपका हिंदी की कक्षा में स्वागत करती है। आज हम हिंदी पाठ दो, चिड़ियाघर की सैर पाठ का पठन करेंगे। आज की कक्षा का उद्देश्य है चित्रों को समझ पाना और कहानी पढ़ पाना। आपको पता है बच्चों, आज मैं आपको अपने साथ कहीं लेकर जाने वाली हूँ। बच्चों, क्या आपने कभी चिड़ियाघर देखा है? ज़रूर देखा होगा। अगर नहीं देखा है तो चलिए फिर चलते हैं और शुरू करते हैं चिड़ियाघर की सैर। आप लोगों ने चिड़ियाघर में कई तरह के जानवर देखे होंगे। चलिए मैं उन जानवरों के बारे में आपको बताती हूँ। सभी अपनी हिंदी की पाठ्यपुस्तक पृष्ठ 18 निकालिए और पेज के ऊपर दिनांक डालिए। चलिए शुरू करते हैं पाठ की ओर। चित्रों को देखिए और पढ़िए। शेर, शेर जंगल का राजा होता है। बंदर, लंगूर, लंगूर का मुंह काला होता है। गेंडा, गेंडे की नाक पर एक बड़ा सा सींग होता है। जिराफ, लंबी गर्दन वाला जिराफ। भालू, मछली, मछली जल की रानी है। बत्तख, कछुआ, मगरमच्छ, गोरैया, तोता, तोते को हम हरियल भी बोलते हैं। काकातुआ, काकातुआ एक विदेशी पक्षी है। कौवा, कौवा सारा दिन का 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 करता रहता है। मोर, मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है। शुतुरमुर्ग, शुतुरमुर्ग के अंडे बहुत बड़े होते हैं। ऊंट, हाथी, की है ना ऊंट और हाथी की सवारी। मैना, कोयल, कोयल की आवाज़ बहुत मीठी होती है। ये थे ऐसे कुछ जानवर जिन्हें हम चिड़ियाघर में देखते हैं। अच्छा लगा ना सबको? चलिए अब चलते हैं पृष्ठ 19 पर। आओ पढ़ें। कल गीता अपने दादाजी के साथ चिड़ियाघर गई थी और उसने क्या देखा? वहाँ पर बहुत सारे पिंजरों में अलग-अलग जानवर बंद थे। उसने देखा कि शेर के पिंजरे के पास बहुत भीड़ थी। बच्चों, आपने देखा शेर का चित्र बना है, शेर लिखा नहीं है, तो आपको कुछ पता चला? हमें इस कहानी को चित्रों की मदद से पूरा करना है। चलिए आगे पढ़ते हैं। सिंह गरजा, सिंह यानी शेर, तो सब डर कर पीछे हो गए।
सामने लोग बंदर को चने और केले खिला रहे थे। क्या खिला रहे थे? केले और चने। किसको खिला रहे थे? बंदर को। दादाजी ने कहा, देखो वहाँ लिखा है चिड़ियाघर के जानवरों को खाना देना मना है। बच्चों, क्या कोई बता सकता है ऐसा वहाँ क्यों लिखा है? क्योंकि चिड़ियाघर के जानवरों के लिए जो एक रूटीन सेट किया गया है, सुबह, दोपहर और शाम के लिए अगर हम उनसे एक्स्ट्रा खाना उनको देंगे तो वो बीमार हो सकते हैं। गीता बोल उठी, दादाजी वह देखिए काले मुंह का बंदर। दादाजी हंसने लगे और बोले, बिटिया वह लंगूर है। क्या है? लंगूर। और लंगूर का मुंह कैसा होता है? काला। वहां उन्हें नाक पर सींग वाला जानवर, अभी मैम ने बताया ना, नाक पर किसके सींग होता है? गेंडा। तो कैसे कंप्लीट करेंगे इस सेंटेंस को? वहां उन्हें नाक पर सींग वाला जानवर गेंडा दिखाई दिया। क्या दिखाई दिया? गेंडा। आपको समझ में आया बच्चों? आपके लिए इस वीडियो के साथ कठिन शब्द दिए गए हैं। अगर आपके पास किताबें या हिंदी की नोटबुक नहीं है तो आप अपना कार्य घर पर उपलब्ध किसी भी हिंदी की नोटबुक में कर सकते हैं। प्रत्येक पृष्ठ की छवि आपको प्रदान की जा रही है। अपना काम बड़ी सफाई से और पैटर्न के अनुसार करें। घर रहें, सुरक्षित रहें। Bye bye.